नमस्कार मित्रों, आज हम आपके यूजीसी नेट जो 24 सितंबर को होने जा रहा है उसके लिए हम रिवीजन क्लास लेके आए हैं, जिसमें हम सबसे पहले भारतेंदु हरिश्चंद्र, इसको हम हम जो है आधुनिक काल से ही लेके चलेंगे, क्योंकि रिवीजन क्लास है तो लेखकों का साहित्यिक परिचय कि जो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं इनके नाम से सभी परिचित है जो हिंदी से संबंधित विद्यार्थी हैं। अब देखिए, भारतेंदु हरिश्चंद्र जो है हमारे गद्य साहित्य के क्या है, जनक माने जाते हैं हिंदी साहित्य में। और इन्हीं के जन्म से, इनका जन्म कब हुआ, 1850 से 1885 में इनकी अल्पायु में मृत्यु हो गई। और ये मृत्यु हो गई तो 1850 से 1900 तक भारतेंदु काल माना जाता है। भारतेंदु जो है, जो कविता है, उन्होंने जो काव्य की रचना की ब्रज भाषा के अंदर, और जो गद्य है उन्होंने खड़ी बोलो खड़ी बोली का प्रयोग किया। अब देखिए आप, हम इनके सबसे इसके जिस वीडियो को दो भागों में बनाया जाएगा। सबसे पहले हम इनके नाटक, पत्रिकाएं और और कुछ जो विशेष तथ्य हैं उसको जानेंगे इस वीडियो में। ये आपकी रिवीजन है सिर्फ, और इसको व्याख्या में हम बाद में पढ़ेंगे पूरे हिंदी साहित्य को, यूजीसी नेट, KVS, STET, CTET और डीएसएसबी, ठीक है। इसके अलावा हम कॉमर्स की भी प्लस वन प्लस टू की भी हम क्लासें ले, लेंगे। अब देखिए, सबसे पहले हम इनके इनकी जो टोटल रचना 175 मानी जाती हैं, जिसमें नाटक भी हैं और काव्य भी हैं, ठीक है। जो उन्होंने ट्रांसलेट मतलब ट्रांसलेट भी किए और उनकी मूल रचनाएं भी हैं। अब आप देखिए, सबसे पहले आप इनके नाटक देखेंगे। नाटकों में आता है अनुदित, मतलब जो उन्हें ट्रांसलेट किए हैं दूसरी भाषा से। इनका जो प्रथम ना, जो नाटक है वो माना जाता है विद्या सुंदर। इनकी जो सन है 1868। अब हमें इनका सन भी याद करना, क्योंकि आपकी जो नेट की परीक्षा है उसमें एक श्रृंखला में मतलब एक सीरीज में लगाने के लिए भी आ जाता है। इसमें मैं आपको बताऊंगा, विद्या सुंदर है जो 1868, और ये किस विधा के नाटक, ठीक है, नाटक है ये, इसकी जो विधा है नाटक है। ये प्रश्न आ जाता है ये क्या है, आ, कई बार ये प्रश्न आए हैं। और इसके जो नायक, ये प्रेम कथा है, मतलब प्रेम कहानी है। और इसके जो नायक है विद्या, जो नाम से विद्या सुंदर है, और गुण सिंधु। विद्या जो है वो क्या है, वर्धमान की राजकुमारी है, और जो और जो गुण सिंधु जो इसके राजकुमार है, राजा हैं, वो कांचीपुरम के हैं। और जो ये विद्या सुंदर है, जो इसके मूल कवि हैं, जो जिनकी ये रचना है चोर, चोल है, और जो चोर कवि नाम है उनकी रचना है। उसके
पाखंड विडंबन।
1872, इसकी जो विधा है वो रूपक है। जैसे जो हमने फर्स्ट किया था उसकी क्या थी, नाटक, ये रूपक है।
पाखंड विडंबन।
वो वैष्णव धर्म का झुकाव किससे मिलता है, इनका झुकाव वैष्णव धर्म की ओर है। इस ये रचना इसमें मिलती है पाखंड विडंबन में। उसके बाद तीसरी इनकी आती है, ये हम ना इनकी ट्रांसलेट रचना है जो उन्होंने ट्रांसलेट की है ना, वो वाली रचनाएं देख रहे हैं। उसके बाद धनंजय विजय 1873, इसमें क्या है, ये व्यायोग है, विधा व्यायोग, ठीक है, ये भी नाटक की विधाओं में आती है। चौथी क्या है, कपूर मंजरी 1875, अड़सठ बहत्तर तिहत्तर पचहत्तर, ऐसे याद कर, बहत्तर के बाद तिहत्तर, फिर दो छोटे पचहत्तर, पचहत्तर में दो आते हैं इधर मौलिक में, ये देखिए तिहत्तर पचहत्तर में आगे सत्य हरिश्चंद्र। अब आप देखिए हमने क्या पढ़ा, कपूर मंजरी 1875 सटक, क्योंकि कई बार नेट के एग्जाम में भी आया किस तरह की है सटक है। आप पूछ लेंगे कि कपूर मंजरी किस विधा से है, मतलब सटक है, ये सटक है। ये मुद्रा राक्षस, ये जो है चाणक्य और राक्षस के पात्रों को लेकर बनाई गई है 1878 में, ये एक नाटक है। जो दुर्लभ बंधु है, ये जो दुर्लभ बंधु है ये शेक्सपियर की रचना मर्चेंट ऑफ वेनिस की अनुदित रचना है और ये अधूरी थी, ठीक है। और उसके इसको जो पूरा किया है राधा कृष्ण दास और रामशंकर ने किया है, व्यास ने। राधा कृष्ण दास इसके फुफेरे भाई थे इनके, उन्होंने इसको पूर्ण किया है। अब हम इसके मौलिक रचनाओं पे, मौलिक नाटक है जो सत्य हरिश्चंद्र 1875 नाटक, ये नाटक विधा है। श्री चंद्रावली 1876 नाटक विधा है। उसके पश्चात विशस्य विश्व औषधम 1876, ये भाण है, ये गायकवाड़ को पद से उतारने, मतलब कि भ्रष्टाचार इस तरह के जो ये पूरी तरह शासन को नहीं चला पाए थे और सयाजी को सत्ता पे बिठाने के से संबंधित है। और भारत जननी, ये भारत जननी है जो है ये रचना हमारी इसके ये हमारी हिंदी की फर्स्ट ओपेरा, जो ओपेरा है, ओपेरा गीति नाट्य है ये, ये आप जरूर ध्यान है, हिंदी का फर्स्ट है ये भारत जननी 1877 में। उसके बाद भारत दुर्दशा 1880 में, नाटक राक्षक, ठीक है। उसके बाद नील देवी 1881 में ऐतिहासिक गीति रूपक है ये। अंधेरी नगरी उसके बाद 1881 में प्रहसन है। फिर वैदिक, वैदिकी हिंसा, हिंसा न भवती 1873 में। अब देखिए इनकी कुछ अपूर्ण कृतियां भी हैं जो पूरी नहीं हुई, जैसे प्रवास नाटक 1868 में है, नवमल्लिका, रत्नावली, मृच्छ कटिका। अब इनकी एक मौलिक रचनाएं भी है तो अनुदित है, मतलब ट्रांसलेट है जो अधूरी है। और एक प्रेम जो जोगनी है जो 1875 में है, नाटिका है। और एक है सती प्रताप 1883 में, ये भी राधा कृष्ण दास ने पूरी की थी, इनके जो फुफेरे भाई थे, ठीक है। उसके बाद इन्होंने कुछ सभाओं का निर्माण किया, जैसे कविता वर्धिनी सभा, ये भी आप याद रखना क्योंकि आ जाता है कि कविता वर्धिनी सभा के मतलब संस्थापक कौन है, भारतेंदु। उसके पश्चात नारद भक्ति पर इन्होंने तब दिए समाज, तब दिया समाज 1874 में स्थापना करी। एक पैनी रीडिंग क्लब भी इन्होंने बनाया, पै, पैनी रीडिंग क्लब, ठीक है। विशेष में देखिए आप, हिंदी का जो फर्स्ट नाटक जो है शीतला, शीतला प्रसाद त्रिपाठी का है, जो मतलब कि जो मंच पे लाया गया है, मतलब जिसका मंचन हुआ है, उसमें जो जानकी मंगल, उसमें लक्ष्मण की भूमिका, ये आपने ध्यान रखना है किसने, भारतेंदु ने निभाई थी। और भारतेंदु से संबंधित मैं कुछ आपको बता देता हूँ। भारतेंदु को जो उपाधि है 1880 में किसने दी, रघुनाथ ने दी। किसने, रघुनाथ ने। इनका जन्म कहाँ हुआ, वाराणसी में, यूपी के अंदर। ये उर्दू में रसा नाम से लिखते थे, उर्दू भाषा में। गोपाल चंद्र इनके पिता है, जिन्होंने नहुष नाटक की रचना की थी। और सितारे हिंद जो है इनके गुरु माने जाते हैं, ठीक है। उसके पश्चात इन्होंने इनकी जो पत्रिकाएं हैं, तीन पत्रिकाएं इनके प्रमुख हैं। कवि वचन सुधा 1868 में। अब आपने ये भी रखना क्योंकि प्रश्न आते हैं भी ये साप्ताहिक थी, मासिक थी या दैनिक थी, ये साप्ताहिक थी। इनकी सिर्फ एक ही पत्रिका है, आप एक ट्रिक याद सकते हैं, सिर्फ कवि, कवि जो कवि वचन सुधा है, कवि देखिए क्या है, साप्ताहिक है, का है जो जो व्यंजनों में सबसे प्रथम आता तो हम हाँ, और सप्ताह और है। तो क्या है ये सिर्फ एक ये रचना है, सबसे पहले है का और अठारह सौ अड़सठ में। अगर मान लो देखो क्या है, देखिए अगर इनकी रचनाओं को जो इनके पत्रिकाएं हैं उनको एक श्रृंखला में लाने के लिए आ, आ जाता है तो हमने क्या करना है, देखो का का वाली हमने पहले लिख देनी है, मतलब ये पहले नंबर पे आएगी, ठीक है। उसके बाद उसके बाद हरिश्चंद्र का नाम आ जाएगा, मतलब कि कवि है, कवि कौन है, हरिश्चंद्र है, कवि कौन है, इसको आपको वैसे भी याद है कवि कौन है, देखिए हरिश्चंद्र, कवि है हरिश्चंद्र। मैगजीन अठारह सौ तिहत्तर में लिखी है, मासिक है। और उसके बाद इनकी जो अंतिम पत्रिका थी बाल बोधनी अठारह सौ चौहत्तर में, ये भी मासिक थी, ठीक है। अब आप देखिए सत्रह सौ सतहत्तर में कलकत्ता में थिएटर की स्थापना हुई, ठीक है। उससे अठारह सौ छिहत्तर के आसपास आ, जो है मंचन के लिए वो मिले थे, मतलब कलकत्ता में ही मंचन, कलकत्ता, मद्रास, मुंबई में आ, जो है ओपन थिएटर खोले गए थे। इसी तरह ये है कलकत्ता में थिएटर की स्थापना हुई। भारतेंदु ने काशी नेशनल थिएटर की स्थापना की, मतलब काशी नेशनल थिएटर की स्थापना की। उसके बाद इनके उपन्यास, इनके जो काव्य हम अगले वीडियो में देखेंगे। आ, इसके जो उपन्यास हैं, सबसे पहले जो उपन्यास है पूर्ण प्रकाश चंद्र प्रभा, ठीक है। उसके पश्चात एक कहानी कुछ आप बीती कुछ जग बीती, ठीक है। इस तरह आपका भारतेंदु की जो नाटक विधाएं, पत्रिकाएं हैं और कुछ जो प्रमुख तथ्य थे वो मैंने आपको रिवीजन के हिसाब से जो आपके 24 तारीख को पेपर होने वाला है उसके हिसाब से करवाया। अब मिलते हैं हम इसके पार्ट टू में। धन्यवाद।